नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में बात करने वाले हैं ethiopia की। काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। मैं आपको बता दूं, ethiopia के अंदर ऐसा बताया जा रहा है कि सिविल वॉर हो सकता है, कई सारे Armed Clashes देखे जा रहे हैं और इसी को देखते हुए जो यूनाइटेड नेशंस के चीफ हैं उन्होंने यहां पर बोला है कि he is deeply alarmed by armed clashes in Ethiopia Tigray. तो ethiopia के अंदर ये Tigray क्या है बेसिकली, किस Armed Clashes की हम बात कर रहे हैं, क्यों हो रहा है वहां पर, मैप के थ्रू प्रॉपर जानने की कोशिश करेंगे हर एक चीज। तो काफी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो ethiopia के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? He is abiy ahmed। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो ethiopia के अंदर क्या होता है कि अलग-अलग रीजन्स में उसको बांटा गया है। जैसे कि भारत के अंदर आप देखिए तो अलग-अलग स्टेट्स में बांटा गया है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, इस तरह से बांटा गया है। ethiopia के अंदर टोटल आपको 10 रीजन्स देखने को मिलेंगे। उसमें से एक रीजन है जिसका नाम है Tigray region और ethiopia के नॉर्दर्न साइड में ये आपको देखने को मिलेगा। मैं अभी आपको मैप के थ्रू दिखाऊंगा, डोंट वरी। लेकिन यहां पर क्या हुआ है कि Tigray region के उनके खुद के फोर्सेज हैं। जैसे कि भारत में अगर मैं कहूं तो हमारे स्टेट गवर्नमेंट की अलग से पुलिस है, राइट, महाराष्ट्र पुलिस, बिहार पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस, तो उनकी खुद की भी यहां पर फोर्सेज हैं। काफी ज्यादा ऑटोनॉमी दी जाती है वहां के अलग-अलग रीजन्स को। और यहां पर जो ethiopia है उनकी भी सेंट्रल फोर्सेज हैं, ट्रूप्स हैं, आर्मी है, जैसे कि भारत के अंदर सीआरपीएफ जो सेंट्रल फोर्सेज हो गई। तो यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एक तरह से अनाउंस किया है कि Tigray region के अंदर जो हमारी ट्रूप्स हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की ट्रूप्स हैं, वो एक तरह से अटैक करे Tigray के अंदर। अब ये काफी बड़ी चिंताजनक बात है कि खुद उसी देश के अंदर का जो प्राइम मिनिस्टर है वो कह रहा है कि उस पर्टिकुलर रीजन में ही यहां पर जाकर अटैक करो। और ये जो पूरा डोमेस्टिक कॉन्फ्लिक्ट है दोस्तों, वो कई सारे स्मॉल छोटे-छोटे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हुए देखने को मिल रहा था। अब मैं आपको दिखाता हूं मैप के थ्रू। तो जैसा कि आप देख सकते हो, हमें ethiopia के लिए जाना पड़ेगा अफ्रीका में, और अफ्रीका के लिए यहां पर भारत से हमें वेस्टर्न साइड जाना होगा और यहां पर अरेबियन सी को क्रॉस कर कर, और जैसा कि आप देख सकते हो ये आपका ईस्ट अफ्रीका और यहां पर इसको फेमसली कहा जाता है Horn of Africa. Horn of Africa में जब कहता हूं तो यहां पर टोटल 4 देश आते हैं। एक है आपका ethiopia, इसके ऊपर आप देखिए अर्ट्रिया, फिर यहां पर है आपका जिबौती और यहां पर है सोमालिया। इन 4 देश को मिलाकर बनता है आपका Horn of Africa. यहां पर ध्यान रखिएगा एक स्ट्रेट है जिसको कहा जाता है बाब एल मांडेब, तो ये आपका स्ट्रेट हो गया। ethiopia की अगर मैं बाउंड्री कहूं तो ये सूडान के साथ, साउथ सूडान, यहां पर नीचे केन्या है, सोमालिया है, सोमालिया के अलावा जिबौती और ऊपर अर्ट्रिया, इन सभी देशों के साथ ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है। ethiopia की जो राजधानी आप देख सकते हो ये आपका अडिस अबाबा एकदम सेंट्रल में है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहां पर जिस रीजन की हम बात कर रहे थे दोस्तों वो है आपका tigray region. और ये देखिए आप, ये दिख रहा है आपको tigray और एकदम नदर्न साइड में है जैसा कि आप देख सकते हो। और ये जो tigray region है इसकी बाउंड्री किसके साथ शेयर कर रही है, अर्ट्रिया के साथ। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप ध्यान रखिएगा, मैं अभी आपको बताता हूं ऐसा क्यों। तो यहां पर सबसे पहले जानते हैं दोस्तों, ये जो tigray region मैंने अभी आपको जस्ट दिखाया, यहां पर कॉन्फ्लिक्ट क्यों स्टार्ट हुआ। तो इसकी शुरुआत होती है सितंबर के महीने में। जैसा कि मैं आपको बता रहा था, तो tigray जो अलग अलग रीजन्स हैं, दस रीजन्स हैं जो ethiopia के अंदर, उन सभी रीजन्स को काफी ज्यादा ऑटोनॉमी दी गई है। तो वहां पर क्या हुआ कि एक लोकल इलेक्शन कंडक्ट कराया गया, लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट, आप देखिएगा यूएस के अंदर अगर आप देखेंगे, कई सारे देशों में देखेंगे तो जो फेडरल गवर्नमेंट कहा जाता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को कहा जाता है। भारत के अंदर फेडरल का मतलब हम स्टेट समझते हैं, लेकिन ध्यान रखना है आपको यूएस हो गया, कई सारे कंट्री हैं वहां पर फेडरल गवर्नमेंट का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कहा जाता है। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो tigray से खुश नहीं थी इसको लेकर कि वहां पर उन अपने मनमानी तरीके से लोकल इलेक्शंस कराए जा रहे हैं। तो एक तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको इलीगल करार दे दिया कि यहां पर जो tigray में इलेक्शन हुआ है लोकल इलेक्शन, वो एक तरह से इलीगल है। अब ये जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट है दोस्तों, ये 2018 से शुरुआत होती है, क्योंकि 2018 में ही ये जो प्रेजेंट के प्राइम मिनिस्टर हैं ethiopia के abiy ahmed, वो पावर में आते हैं। और मैं आपको एक और चीज बता दूं, जो अभी मैंने आपको tigray region दिखाया, वो पूरे Horn of Africa में अगर आप देखेंगे उस पूरे रीजन के अंदर सबसे वेल्दियर पार्ट है पूरे Horn of Africa का, और वहां की खुद की काफी ट्रेंड आर्मी है, वेल ट्रेंड आर्मी है। और यहां पर क्या होता है कि जैसे ही abiy ahmed 2018 में आते हैं पावर में ethiopia के अंदर, उन्होंने क्या किया, tigray रीजन्स की जो ऑटोनॉमी है उसको, उसके पास जो पावर थी उसको थोड़ा सा कम करने की कोशिश की। लेकिन ऑब्वियस सी बात है वहां की जो खुद की सरकार है, अब एक और चीज याद रखना है, tigray region के अंदर वहां का कोई और दूसरी पार्टी की सरकार है और सेंट्रल गवर्नमेंट में जो पावर है abiy ahmed, उनके खुद की दूसरी पार्टी की आ, सरकार है। तो दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में भी बहुत ज्यादा मतभेद है। अब ऑब्वियस सी बात है tigray में जो पार्टी रूल कर रही है उसको ये पसंद नहीं आएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट लगातार दखलंदाजी कर रही है उस पूरे रीजन के अंदर, क्योंकि उनकी खुद की पार्लियामेंट है tigray की, उनके उनके पास सिक्योरिटी फोर्सेज हैं खुद के। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं ethiopia के अंदर जो ये जो टेन रीजन्स हैं उनको राइट दिया गया है कि वो रेफरेंडम भी करा सकते हैं कि वहां का अगर लोग चाहते हैं कि ethiopia से अलग हो जाएं तो वो अलग भी हो सकते हैं, ऐसा भी उनको इतना ज्यादा पावर दिया गया है। तो जैसा कि मैं आपसे कह रहा था कि जो abiy ahmed है, जब से उन्होंने स्टार्ट किया 2018 में वो पावर में आए, तो लगातार जो tigray की इंपॉर्टेंस है, उनके ऑफिशियल्स हैं, उसकी इंपॉर्टेंस को कम करना स्टार्ट कर दिया। और बेसिकली उनके द्वारा रीजन बताया गया कि मैं ये करप्शन को कर्ब करने के लिए कर रहा हूं। उनका आरोप था कि tigray के अंदर बहुत ज्यादा करप्शन हो रहा है, वहां की जो पॉलिटिकल पार्टी है, ऑपोजिशन पार्टी है, लगातार यहां पर करप्शन कर रही है। लेकिन tigray के ऑफिशियल्स, मैंने आपको जैसा बताया, उनको पसंद नहीं आएगा। वहां के जो पार्टी थी उनको ये चीज़ पसंद नहीं आया। और एक तरह से आप कह सकते हो कि जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज हैं ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट थी, जिसकी वजह से लगातार दोनों के बीच में डिफरेंसेस देखने को मिल रहे थे। लेकिन अब रिसेंटली क्या हुआ है, ये जो हम वीडियो बना रहे हैं अचानक से जो फाइट है वो एस्केलेट कैसे हो गई है, तो मैं आपको बताता हूं। टिग्रे में जो पार्टी पावर में है इसका नाम है टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट। तो यहां पर क्या हुआ, वेडनेसडे को जो प्राइम मिनिस्टर हैं abiy ahmed, उनका यह कहना था कि जो टिग्रे की पार्टी है जो वहां पर रूल कर रही है, उन्होंने फेडरल फोर्सेस के, अब आपने देखा होगा कि हमारे देश में भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के फोर्सेस होते हैं सीआरपीएफ वगैरह, वो अलग-अलग राज्य के अंदर ही तो रहते हैं, मतलब अलग-अलग राज्य में जाकर उनके खुद के जो हैं आपके सप्लाईज होते हैं, उनके खुद के यहाँ पर अलग-अलग इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का कहना था कि जो ये जो पार्टी टिग्रे में अभी है रूलिंग कर रही है, उन्होंने यहाँ पर कई सारे इक्विपमेंट, कई सारे आर्टिलरी सेंट्रल गवर्नमेंट के स्टेशन हुए जो फोर्सेज हैं उनसे यहां पर चुराने की कोशिश की। और जैसा ही हुआ वैसे ही टिग्रे के जो यहां पर ट्रूप्स हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट के ट्रूप्स हैं उनके बीच में लगातार फाइटिंग होने लगी और यहां पर टेलीफोन लाइन कट कर दिया गया, इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दिया गया। तो यही मेन प्रॉब्लम चल रहा है कि टिग्रे में यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट फोर्सेज और टिग्रे के खुद के फोर्सेज के बीच में लड़ाई चल रही है और ऐसा बताया जा रहा है कि वहां पर सिविल वॉर छिड़ सकता है। तो ये तो मेन प्रॉब्लम हो गई ethiopia की ओवरऑल। अब यहां पर जैसा कि मैंने आपको बोला था कि Horn of Africa के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, ये जो पूरा Horn of Africa आप देख रहे हो इसके ऊपर भी इंपैक्ट आएगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन यहां पर जो सबसे बड़ा इंपैक्ट है दोस्तों वो बोला जा रहा है कि अर्ट्रिया में आ सकता है। ethiopia में मैंने आपको बताया यहां पर टिग्रे है, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया था नदर्न साइड में, तो इससे सटा हुआ सबसे जो किनारे देश है वो कौन सा है, अर्ट्रिया है। तो ऐसा बोला जा रहा है कि इसका जो इंपैक्ट है वो अर्ट्रिया के अंदर देखने को मिल सकता है। एक और चीज याद रखना, मैंने आपको पहले ही बोला था Horn of Africa का मतलब हो गया ये चार देश, सूडान काउंट मत कर लेना, उगांडा ये सब देश मत काउंट कर लेना, अर्ट्रिया, ethiopia, सोमालिया और जिबौती, ये चार देश को ही Horn of Africa कहते हैं। इसके अलावा एक और चीज है ethiopia के अंदर, अगर आपको याद हो तो ग्रैंड ethiopian रेनेसांस डैम यहां पर कंस्ट्रक्ट कराया जा रहा है और ऑलरेडी ethiopia जो है इजिप्ट के साथ कॉन्फ्लिक्ट में चल रहा है। मैं आपको मैप के थ्रू दिखा देता हूं, यहां पर आप देख सकते हो इजिप्ट है, नीचे सूडान है, यहां पर साउथ सूडान है और यहां पर ethiopia है। अब अगर आपको नाइल रिवर के बारे में पता हो तो दो ट्रिब्यूटरीज हैं इसकी, एक है आपका व्हाइट नाइल जो कि स्टार्ट होता है लेक विक्टोरिया से और एक है आपका लेक टना से जो स्टार्ट होती है जो नाइल रिवर, उसको कहते हैं ब्लू नाइल। तो यहां पर ethiopia के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहां पर जस्ट जो सूडान का बॉर्डर है इसी के पास ethiopia एक बहुत बड़ा डैम कंस्ट्रक्ट कर रहा है। आप देख सकते हो इस तरह का ऑलमोस्ट काफी हद तक कंप्लीट हो चुका है ये, और यहां पर आसपास जो पानी है उसको फिल करने की कोशिश की जा रही है। तो इसको लेकर इजिप्ट जो है वो बहुत ज्यादा नाखुश है। इजिप्ट का कहना है कि ethiopia अगर अचानक से वाटर की सप्लाई रोक देगा तो हमारे इजिप्ट के अंदर बहुत ज्यादा दिक्कत आ सकती है। तो इजिप्ट के साथ ऑलरेडी प्रॉब्लम में चल रहा है, तो इसका भी काफी बड़ा इंपैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। इसका एक और मैं आपको पहलू बताता हूं, ये जो Horn of Africa है वहां पर अगर आप देखेंगे तो यूएस और चाइना के कई सारे स्ट्रैटेजिक मिलिट्री बेसेस हैं, जैसे कि जिबौती के अंदर आप देखिए यहां पर जिबौती में कई सारे जो मिलिट्री बेसेस हैं, बहुत ही छोटा देश है यहाँ पर, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा चाइना और यूएस के फोर्सेस। तो अगर इसका इंपैक्ट जिबूती में आता है तो आप एक तरह से कह सकते हो कि यूएस और चाइना ये भी यहाँ पर इन्वॉल्व हो सकती है, इनकी जो आर्मी है वो भी इस रीजन के अंदर इन्वॉल्व हो सकती है, जो कि बहुत ज्यादा घातक हो सकता है। यही ऐसा ही होता है दोस्तों, जो बड़े वॉर्स होते हैं वो छोटे से किसी चीज से स्टार्ट होता है और यहाँ पर अलग अलग देश के जो इंटरेस्ट हैं वो यहाँ पर आने लगते हैं, जिसकी वजह से ये जो पूरी चीजें हैं वो बड़ा रूप ले सकती है। और इसी को देखते हुए यहाँ पर जो यूएन के चीफ हैं उनका यहाँ पर एक ट्विटर पर ट्वीट भी आया कि I am deeply alarmed over the situation in the Tigray region of Ethiopia, the stability of Ethiopia is important for the entire Horn of Africa region. तो लगातार यहां पर लोगों के द्वारा चिंता जताई जा रही है। तो आई होप कि इस पूरे वीडियो में आपको लगभग सभी कुछ समझ में आ गया होगा चल क्या रहा है ethiopia में। जाने से पहले मैं आपके लिए दो क्वेश्चन लेकर आया हूं रिलेटेड टू अफ्रीका। पहला आपको बताना है कि कौन सी इमेजिनरी लाइन अफ्रीका से पास नहीं होती है, और दूसरा आपको बताना है कि अफ्रीका के अंदर कौन सा रिवर है जो कि इक्वेटर को दो बार क्रॉस करता है। जो इक्वेटर पास होती है आपकी, वहां से कौन सा रिवर है जो दो बार क्रॉस करता है, ऐसे दो बार उसको इक्वेटर को क्रॉस करता है। लेट मी नो इसका क्या आंसर होगा। इसका राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो इसका राइट आंसर आप टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। मैं लगातार कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं इंस्टा पे स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर वहां से प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.